दोस्तों, अगर आप भी प्लान कर रहे हैं एलजी के एसी को लेने के लिए या ऑलरेडी है आपके पास एक एलजी का एसी, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको जो एलजी का एसी रिमोट है उसके सारे के सारे बटन के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। किस बटन से क्या होता है, किस मोड से क्या फंक्शन एक्टिवेट होते हैं और कैसे आप अपने एसी रिमोट से अपने एसी को पूरी तरीके से ऑप्टिमम तरीके से यूज कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले की। तो आप देखेंगे रिमोट का डिस्प्ले ऊपर की तरफ है, ये डिजिटल डिस्प्ले आपको इसमें मिल जाता है। तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे ऊपर की तरफ देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके जो यहाँ पे बटन दिए गए हैं। सबसे पहले पावर बटन की बात करते हैं। तो अगर आप रिमोट को ऑन या अपनी एसी की यूनिट को ऑन या ऑफ करना चाहते हैं तो पावर बटन की मदद से आप उसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे इसमें एक अच्छी चीज़ मेरे को ये लगी कि जब आप इसको ऑफ करते हैं तो यहाँ पे ये रिमोट भी ऑफ हो जाता है। बहुत सारी एसीज़ में, चाहे आप डाइकन की एसी ले लें या आप किसी दूसरी कंपनी के भी एसीज अगर आपने देखे होंगे तो उनमें ये एक बड़ी प्रॉब्लम मुझे लगती है कि आप अपनी एसी की यूनिट को तो ऑन या ऑफ कर सकते हैं, लेकिन जो रिमोट होता है रिमोट होता है वो हमेशा ही ऑन रहता है। तो उसमें क्या होता है, एक तो आपकी बैटरी जो होती है रिमोट की उसकी बेमतलब में कंजम्पशन होती है। और ये एक मेरे को बहुत ही आ, कुछ एसीज के अंदर बहुत ही ख़राब फीचर लगा कि आप अपने रिमोट का जो डिस्प्ले है उसको भी ऑफ नहीं कर सकते हैं। तो ये मेरे को एलजी के अंदर बहुत अच्छी चीज़ लगी कि आप अपने रिमोट के डिस्प्ले को भी ऑफ का बटन जब आप प्रेस करते हैं तो यहाँ से डिस्प्ले भी ऑफ हो जाता है। अब नेक्स्ट बटन की अगर मैं बात करूँ तो यह है प्लाज्मा का बटन। तो प्लाज्मा का बटन का यूज़ ये होता है कि प्लाज्मा के बटन में जो आपका एसी होता है वो एक एयर प्यूरीफाइंग यूनिट की तरह काम करता है। तो एकदम आपकी जो एग्जिस्टिंग एयर होती है रूम के अंदर उसको बिल्कुल क्लीन करता है। 10 से 15 मिनट तक ये इस मोड पे रहता है और जो भी आपके रूम की एयर होती है उसको ये एक एयर प्यूरीफायर की तरह उसको बिल्कुल क्लीन करता है। नेक्स्ट यहाँ पे आप बटन देखेंगे, यहाँ पे जेट कूल का बटन है। जेट कूल का बटन का सिंपली मतलब होता है कि ये बहुत जल्दी आपके कमरे को ठंडा करता है। इसको कई एसीज में आप टर्बो के नाम से भी जान सक जानते हैं। हिताची वगैरह के एसी के अंदर ये सुपर चिल के नाम से आता है। तो सिंपली क्या होता है, कई बार जब हम बाहर से घर में आते हैं और बाहर का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है, बहुत गर्मी होती है, तो हम चाहते हैं कि रूम हमें एकदम से ठंडा से ठंडा मिले, तो उस केस में आप इस बटन को यूज़ कर सकते हैं। इसमें एसी जो होता है अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे काम करता है। हालांकि अगर आप एसी को एक पावर एसी की पावर कंजम्पशन को लेके काफ़ी सजग रहते हैं तो उस केस में आपको इस बटन का कम से कम यूज़ करना चाहिए, क्योंकि एसी जब अपनी फुल पावर पे काम करता है कमरे को तो वो एकदम से ठंडा कर देता है, लेकिन बिजली की कंजम्पशन भी उसमें काफ़ी होती है। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे नीचे टेम्परेचर का ऑप्शन दिया गया है, तो प्लस और माइनस आप इसमें टेम्परेचर को कर सकते हैं इन बटन्स की मदद से। एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे साथ के साथ बता देना चाहता हूँ, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये जो बटन्स हैं इनके कलर तो ग्रे हैं, हालांकि जो तीन बटन है इसमें पावर का बटन और टेम्परेचर अप और डाउन का बटन, इनके जो कलर हैं यहाँ पे बाहर की तरफ ये आपको लाइट ग्रीन कलर के दिखेंगे। तो इसका मतलब यह है कि ये रेडियम बटन है। रात के टाइम इसमें जो है किसी भी तरीके की कोई लाइट वगैरह नहीं दी गई है डिस्प्ले में, तो इन बटन की मदद से आप लोकेट कर सकते हैं ईजिली कि अगर आपको एसी को ऑफ करना है या टेम्परेचर को अप या डाउन करना है तो आप ईजिली इन बटन की इन बटन्स की मदद से आप रात के अंधेरे में भी इनको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो नीचे की तरफ एक बटन आपको मिलता है फ़ैन स्पीड का बटन है, तो आप इसमें अपनी फ़ैन की जो स्पीड है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप चाहें तो ऑटो पे रख सकते हैं, एक बारी और दबाएंगे तो आप उसको लो कर सकते हैं, मिड कर सकते हैं और हाई कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन जो भी आपकी नीड है। अब इसका डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसके साथ एक स्टैंड भी आता है जो अभी फ़िलहाल मैंने साइड में रखा हुआ है। हालांकि बहुत ही अच्छा एक लुक देता है। अगर आप अपने एसी के इस रिमोट को अपने एसी के साथ कहीं हैंग करना चाहते हैं तो स्टैंड की मदद से भी आप उसको वहाँ पे हैंग कर सकते हैं। और इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा मुझे। आप देखेंगे यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये ओपन होता है। सिंपली जब ये ओपन होता है तो यहाँ पे आपको सारे के सारे एक्स्ट्रा जो इसके बटन हैं वो दिख जाते हैं। तो बाहर की तरफ आपको मेन मेन बटन दिखते हैं और अंदर अगर आप ज़्यादा डीपली सेटिंग्स को छेड़ना चाहते हैं तो वो सारे के सारे बटन आपको यहाँ पे अंदर मिल जाते हैं। तो अंदर यहाँ पे सबसे पहले आपको मिलता है मोड का बटन। तो मोड के बटन को मैं थोड़ा लास्ट में कवर करूँगा क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे आपको मेजर फंक्शंस मिलते हैं जिसके थ्रू आप एसी को ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे स्लीप का बटन मिल जाता है। स्लीप मोड का मतलब ये होता है कि एसी जो होता है रात के टाइम अपने आप एक डेढ़ घंटे के अंतराल के अंदर जो आपके टेम्परेचर को एक से दो डिग्री ऑटोमेटिकली बढ़ा देता है। क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि जैसे जैसे रात होती है बाहर का माहौल ठंडा होता जाता है और इस जो कमरा होता है वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है रात के टाइम। तो उस सिचुएशन से बचाने के लिए आप उसको स्लीप मोड पर चलाएं तो उस सिचुएशन में एसी अपने आप एक से डेढ़ डिग्री जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है, रात ज़्यादा गहराती जाती है, अपने आप टेम्परेचर को बढ़ाता जाता है, जिससे कि आपकी नींद के अंदर कोई भी खलल ना पड़े और बहुत ही कंफर्टेबल आपका रूम का टेम्परेचर मेंटेन रहे। इसके अलावा यहाँ पे टाइमर को अगर आप कैंसिल करना चाहते हैं, कोई भी आपने ऑन या ऑफ टाइमर लगाया, ऑन टाइमर का मतलब यहाँ पे ये होता है कि अगर आप ये टाइम सेट कर सकते हैं कि एसी अपने आप ऑटोमेटिकली कब ऑन हो जाए, और ऑफ टाइमर का मतलब यहाँ पे ये होता है कि कब एसी आप चाहते हैं कि अपने आप ऑफ हो जाए। और उसको अगर आप कैंसिल करना चाहते हैं इस टाइमर को, यहाँ ऊपर कैंसिल का आप देखेंगे यहाँ पे टाइमर का एक साइन बना हुआ है और कैंसिल लिखा हुआ है, तो उसके थ्रू आप यहाँ पे कैंसिल भी कर सकते हैं। ऑटो क्लीन का मतलब ये होता है कि जब भी ऑटो क्लीन का जो बटन है आपने देखा होगा जब भी एसी चलता है तो आपके जो फिल्टर्स वगैरह है वो ह्यूमिडिटी की वजह से उसके अंदर माइक्रोबैक्टीरिया बनने लग पड़ता है। तो उस चीज़ से प्रिवेंट करने के लिए ऑटो क्लीन के बटन का यहाँ पे यूज़ किया गया है एलजी के द्वारा। उसमें क्या किया जाता है, सिंपली ऑटो क्लीन का जब आप बटन करते हैं तो वो जो एक्सेसिव ह्यूमिडिटी होती है आपके फिल्टर्स वगैरह के अंदर उसको क्लीन कर देता है, उसको हटा देता है, जिससे कि बैक्टीरिया वगैरह नहीं बनते अंदर की तरफ। और नीचे यहाँ पे आप देखेंगे क्वाइट का बटन दिया गया है। क्वाइट के बटन में क्या होता है, एसी ऑटोमेटिकली जो एनवायरनमेंट है बिल्कुल उसको मैक्सिमम जो भी जो भी मिनिमम नॉइस रखता है आपके रूम के अंदर, और जिससे कि आपकी जो भी नींद वगैरह है रात के टाइम उसमें किसी भी तरीके का कोई खलल ना पड़े, कोई भी परेशानी ना हो। तो क्वाइट मोड पे जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको बिल्कुल मिनिमम उस अपने एसी की, चाहे वो फ़ैन की स्पीड हो या जो भी यूनिट वगैरह चल रही है इंडोर, उसकी आवाज़ आपको आती है बिल्कुल मिनिमम। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे स्विंग के बटन है, तो इसमें आप स्विंग को कंट्रोल कर सकते हैं। जो एयर फ्लो होता है एसी का वो किस तरफ को आपको चाहिए रूम के अंदर, आप उसके उस इन स्विंग बटन की मदद से उसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको अगर किसी भी जो भी आपने एग्जिस्टिंग सेटिंग कर रखी है उसको रीसेट करना है तो आप सिंपली यहाँ पे आपको नीचे यहाँ पे रीसेट का बटन दिया गया है, तो उसके थ्रू आप उनको रीसेट कर सकते हैं। और अब चलते हैं मोड के बटन की तरफ। तो मोड के बटन में आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ आप यहाँ पे डिस्प्ले पे देखेंगे तो मैं आपको एक एक करके सारे के सारे यहाँ पे जो भी मोड के बटन है उसके ऑप्शन है वो सारे के सारे समझाता जाता हूँ। तो सिंपली सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे आपको एक स्नोफ्लेक जैसा ऑप्शन मिल जाता है। स्नोफ्लेक का मतलब होता है कूल मोड। कूल मोड का मतलब होता है कि आप जब भी आप इस मोड पे अपने एसी को चलाते हैं तो आपके कमरे को वो ठंडा करता है। तो सिंपली जब भी आप अपने एसी को ऑन करें, एसी मोड पे ऑन करें। इसके अलावा जब आप मोड के बटन को दोबारा प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ऑटोमेटिक का मोड। ऑटोमेटिक मोड में क्या होता है, एसी जो होता है इंटेलिजेंटली सारी की सारी सेटिंग्स अपने आप करता है। जो भी बाहर का टेम्परेचर होता है और जो भी आपके रूम का साइज होता है उसके अकॉर्डिंगली एसी अपने आप सारी चीज़ों को एडजस्ट करता है और मैक्सिमम आपको कंफर्ट देता है और मिनिमम आपकी पावर की कंजम्पशन को रखता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी पावर की कंजम्पशन और आपकी जेब पे ज़्यादा भार ना पड़े तो आप को ये सजेस्टेड है कि आप ऑटो मोड पे ही अपने एसी को चलाएँ। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे एक ड्रॉपलेट जैसी बनी हुई है नेक्स्ट मोड में, तो इसका मतलब है रेनी मोड। रेनी मोड मतलब कि जब भी आपके क्लाइमेट में ज़्यादा ह्यूमिडिटी है, ज़्यादा मॉइस्चर है, उस टाइम पे आपको इस मोड को यूज़ करना है, जिससे कि कमरे के अंदर जो भी एग्जिस्टिंग जो भी एग्जिस्टिंग ह्यूमिडिटी होती है ये उसको ख़त्म कर देता है और कमरे में एक कोजी और एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट को बना के रखता है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपको फ़ैन मोड का ऑप्शन दिया गया है। फ़ैन मोड के अंदर क्या होता है, जो एसी होता है एक फ़ैन की तरह वर्क करता है, तो इसमें किसी भी तरीके की कोई हीटिंग नहीं होती, कोई कूलिंग नहीं होती, सिंपली एक फ़ैन की तरह ये वर्क करता है। तो ये सारे के सारे मोड्स आपको मिल जाते हैं इस रिमोट के अंदर। और।
तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो के बारे में आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर जाकर हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम सबसे पहले आपके लिए लेके आते रहें।